हेलो एवरीवन तो आज हम बात करेंगे IBPSPO मेंस के रिजल्ट की तो यह मेरा स्कोर कार्ड है तो चलिए इंडिविजवल सेक्शन को देखते हैं तो सबसे पहले हैं आपका reasoning and computer aptitude इसमें minimum cutoff 7.25 की गई थी और मेरे को मिले हैं 20.75 जो की एक decent score है ज्यादा अच्छा तो नहीं है पर एक decent score है next is general economy and banking awareness इसकी cutoff 3.75 गई और मेरे को मिले है 5.5 जो की एक बहुत ही देकार score एक बहुत ही bad score आप कह सकते हैं बिल्कुल अच्छी performance नहीं रही इसमें मेरी next is English language इसमें cutoff 13.25 गई और मेरे को 30 marks मिले है जो की एक बहुत ही अच्छा score है 30 is a very very good score next is data analysis and interpretations इसमें cutoff आपकी 9.25 गई और मेरे को 25.5 मिले जो की एक decent score है next is English language letter writing and essay इसमें cutoff 10 marks गई और मेरे को 16.25 मिले है जो की एक decent score है तो overall जो total score मेरा रहा वो 98 रहा और cutoff 80.75 गई तो cutoff से मेरे को 17.25 marks ज्यादा मिले जो की मेरे को एक बहुत ही अच्छा जांच देता है selection के लिए next video में हम बात करेंगे final result के बारे में और मेरा selection हुआ या नहीं हुआ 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 हुआ